बीजेपी विधायक कुलदीप सीम सेंगुर के बाद अब बदायू के एक विधायक कुश्चागर सागर रेप के मामले में फस्ते जा रहे हैं शिकायत करता का आरोप है कि जब वो नाबालिक थी तब कुश्चागर ने शादी का सपना दिखा कर उसके साथ दो साल तक शारीरिक संबद बनाए और अब अपने वादे से मना कर रहा है उत्तर प्रदेश में बीजीपी के एक और विधायक पर बलातकार का आरोप लगा है बदायू की एक महिला ने बिसाओली से बीजेपी विधायक कुशागर सागर पर रेप का आरोप लगाते हुए पुलिस में शिकायत दर्ज कराई है महिला का आरोप है कि कुशागर ने शादी का जहांसा दे कर उसके साथ दो साल तक संबंद बनाए लेकिन अब शादी करने से मना कर रहा है पीड़ता के मुताबिक उसकी मा पूर विधायक योगेंदर सागर के घर काम करती थी तब वो भी अपनी मा के साथ योगिंदर सागर के घर जाती थी इसी दोरान कुशागर ने उसे शादी का जहांसा दे कर बहला लिया और शारिडिक संबन्द बनाता रहा लेकिन विधायक बनने के बाद वो अपने वादे से मुकर गया है वहीं SSP कलानी धी नैथानी ने कहा है कि तफ्तीश होने के बाद आगे की कारवाई की जाएगी पीडिता का आरोप है कि बीजेपी विधायक कुशागर सागर ने उसकी जिंदगी खराब कर दी है उसके लिए कहीं काम करना भी मुश्किल हो रहा है और वो आपने साथ इंसाफ चाहती है इससे पहले उन नाओं में बीजेपी विधायक कुल्दीफ सिंग सेंगर के खिलाफ भी रेप का आरोप लग चुका है और फिलहाल वो जेल में बंद है ब्यूरो रिपोर्ट गो नियोज